हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः shivcoachingclasses पर स्वागत है। क्लास-11 physics में प्यारे बच्चों आपका चैप्टर सेकंड चल रहा है, मतलब चैप्टर सेकंड ए और इकाई भी सेकंड चल रहा है। जो आपका इकाई फर्स्ट था प्यारे बच्चों, इकाई फर्स्ट में आपका one A one B one C complete करा चुका हूँ, वीडियो आपको प्लेलिस्ट में मिलेगा। यहाँ पर हम चर्चा करेंगे आज बहुत सारे टॉपिक, छोटे-छोटे टॉपिक हैं, जैसे यांत्रिकी, यांत्रिकी की शाखाएं, निर्देश तंत्र के प्रकार, निर्देश तंत्र क्या है, गत्यवस्था, बिंदु वस्तु किसे कहते हैं, एक विमी गति, द्विविमी गति। तो छोटे-छोटे टिप, अ, मतलब जो भी टॉपिक है उनकी टिप्पणी को हम समझेंगे। तो आज का जो चैप्टर है प्यारे बच्चों वो ऋजुरेखी गति, मतलब ऋजुरेखी गति से संबंधित जितने भी टॉपिक है यहाँ पर हम क्लियर करने वाले हैं। तो सबसे पहले बात करेंगे यांत्रिकी। चैप्टर वन में भी आपने पढ़ा है प्यारे बच्चों, यांत्रिकी एक भौतिकी की शाखा है जिसके अंतर्गत हम धीमी गति से चलने वाले वस्तुओं, पिंडों का क्या करते हैं, अध्ययन करते हैं। अब उन्हीं पिंडों में लगने वाला बल हो गया, पिंड की गति हो गया और पारस्परिक संबंधों का अध्ययन करते हैं, उसे हम यांत्रिकी कहते हैं। यानी एक प्रकार की भौतिकी की शाखा है। आपको पता होगा प्यारे बच्चों की विज्ञान, आ, की शाखा ही भौतिकी है और भौतिकी की शाखा यांत्रिकी है। ऐसे बहुत सारे भौतिकी, चिरसम्मत भौतिकी है ना, सांख्यिकी भौतिकी और आपका बहुत सारा भौतिकी है प्यारे बच्चों, प्रकाशिकी है। तो मतलब इनकी शाखाओं में बांटा गया है, तो उसमें से एक प्रकार है यांत्रिकी कि भौतिकी की एक शाखा है। अब देखो, किसी भी चीज को अध्ययन करने के लिए अलग-अलग करना जरूरी होता है। जैसे आपका क्लास हो गया, आपका विद्यालय हो गया, आपके विद्यालय में बहुत सारे स्टूडेंट हो गए, अब उनको एक साथ यदि बैठा दिया जाए तो क्या अध्ययन कराना संभव है? ऐसे में अध्ययन कराना संभव नहीं होता। तो फिर अपन क्या करते हैं, नाइन्थ क्लास के बच्चों को अलग कर दिए, टेंथ क्लास के बच्चों को अलग कर दिए, इलेवेंथ का अलग और ट्वेल्थ का अलग। उसमें भी जैसे इलेवेंथ का बच्चा है मेरे बच्चों, तो उसी में यदि व्यवसायिक का बच्चा बैठा दें, है ना, उसी में आपका आर्ट रहे, कॉमर्स रहे, उसी में आपका मैथ वाला बच्चा, साइंस वाला बच्चा, तो फिर वहाँ पे पढ़ाना मुश्किल हो जाएगा। इसलिए आर्ट सब्जेक्ट अलग कर देते हैं, कॉमर्स को अलग कर देते हैं, साइंस में भी मैथ और बायोलॉजी स्टूडेंट को अलग कर देते हैं, ताकि समझने में, पढ़ाने में दिक्कत ना हो सके। उसी प्रकार से भौतिकी एक बहुत ज़्यादा ब्रह्मांड में जो भी दिख रहा होता है ना, दुनिया का कोई भी वस्तु दिख रहा है, यदि उसके संबंध में, उसकी गति के बारे में, उसकी क्रियाविधि के बारे में यदि हम अध्ययन करें, वो आपका भौतिकी होता है। कि प्रकृति और प्राकृतिक घटनाओं, प्रकृति में जो भी प्राकृतिक घटना होती हैं उनका यदि हम अध्ययन कर रहे होते हैं तो ये एक प्रकार का भौतिकी है। जैसे कोई पिंड आ रहा, पृथ्वी से टकराने वाला, एक प्रकार का भौतिकी है। सूर्य जो है लगातार प्रकाश उत्सर्जित कर रहा है, ये एक प्रकार एक भौतिक घटनाएं हैं। पृथ्वी जो है सूर्य की परिक्रमा करता है, भौतिक घटनाएं हैं। तो दुनिया का कोई भी घटना है जो हमें दिख जाए, प्रकृति से संबंधित घटना है, वो क्या है, भौतिकी है। और भौतिकी भी जैसे प्रकाश से होने वाली घटनाएं हैं वो प्रकाशिकी के अंतर्गत रख दिया गया। तो यांत्रिकी में भी छोटे-छोटे पिंडों जिनका चाल धीमा होता है, गति कम होता है, उससे संबंधित अध्ययन करते हैं। अब कोई भी पिंड होगा उसमें गति होगी, उसमें लगने वाला बल होगा, उसमें पारस्परिक संबंध का जब हम अध्ययन करते हैं उसे यांत्रिकी कहते हैं।
धीमी चाल से, हो सकता है वो धीरे धीरे गति करते हुए रुक भी जाए, लेकिन धीमी चाल से गति करते हुए वस्तुओं का अध्ययन करते हैं, उसे हम यांत्रिकी कहते हैं। यांत्रिकी को दो भागों में बांटा गया है बच्चों, एक आपका स्थैतिकी और दूसरा है आपका गतिकी। स्थैतिकी का मतलब स्थिर, लेकिन वाकई में कोई भी पिंड यदि स्थिर हो जाएगा तो उसमें कुल बल हो जाएगा शून्य, उसके सभी बलों का सदिश योग शून्य हो जाएगा। तो स्थैतिकी आपका है स्टैटिक्स जिसको इंग्लिश में बोलते हैं प्यारे बच्चों, और यांत्रिकी आपका मैकेनिक्स जिसे बोलते हैं, मैकेनिक, यांत्रिकी यानी मैकेनिक्स, याद रखिएगा। प्रकाशिकी जैसे ऑप्टिक्स हो जाता है, तो इंग्लिश भी जरूरी होता है। बहुत सारे बच्चे कहते हैं सर इंग्लिश भी थोड़ा सा बोल दिया करें, टॉपिक तो बोल दें। स्थैतिकी मतलब स्टैटिक्स। यह स्थैतिक, देखो शब्द से अर्थ निकालो, स्थैतिक मतलब स्थिर वस्तुओं का अध्ययन करना, लेकिन वाकई में जब कोई वस्तु स्थिर हो जाएगा तो उसका सदिश योग, जो उसमें जितने भी बल होंगे उसका सदिश योग शून्य हो जाएगा। इसलिए हम ऐसा इसका दूसरा परिभाषा भी दे सकते हैं कि जैसा स्थैतिकी भी एक प्रकार का यांत्रिकी का शाखा है, यांत्रिकी का शाखा है, तो यांत्रिकी की वह शाखा जिसके अंतर्गत विरामावस्था की वस्तुओं को अध्ययन करते हैं हम स्थैतिकी कहते हैं। ये तो परिभाषा हो गया, स्थैतिकी मतलब स्थिर वस्तुओं का अध्ययन करना। लेकिन वाकई में यदि हम किसी वस्तु को स्थिर कर दें तो उसमें जितने भी बल होंगे उनका सदिश योग शून्य होगा। इसलिए इसे एक और परिभाषा दिया गया है कि स्थैतिकी भौतिकी की वह शाखा है जिसके अंतर्गत किसी वस्तु को संतुलन में रखने वाले बलों के प्रभाव के अधीन उस वस्तु की गति का अध्ययन करते हैं। यानी किसी वस्तु को संतुलन की स्थिति में हम लाना चाहते हैं, स्थिर अवस्था में लाना चाहते हैं, तो हम कुछ उसमें बल लगा रहे होते हैं, तब उसका हम अध्ययन करेंगे, वो स्थैतिकी कहलाएगा। स्थिर अवस्था में लाने के लिए, संतुलन अवस्था में लाने के लिए हम उनमें बल का प्रभाव लगाएंगे, मतलब बल लगाएंगे फिर बच्चों, तो उसके प्रभाव के अधीन वस्तुओं की गति का क्या करेंगे, अध्ययन करेंगे, उसे स्थैतिकी बोलेंगे। वैसे भी यांत्रिकी में मैंने आपको पहले भी बता दिया गया कि ये भौतिकी की एक शाखा है जिसके अंतर्गत धीमी गति से चलने वाले हम पिंडों को क्या करते हैं, अध्ययन करते हैं। तो स्थैतिकी में पूर्ण रूप से स्थिर का तो अध्ययन कर नहीं सकते हैं, लेकिन कोई भी वस्तु जैसे गेंद को आपने थोड़ा सा धक्का दे दिया और लुढ़क रहा, उसको हम स्थिर करना चाहते हैं तो उसमें कुछ ना कुछ बल लगाएंगे। तो किसी भी वस्तु को संतुलन में रखने के लिए कुछ ना कुछ बल का प्रभाव होगा जिसके अधीन वस्तु गति कर रहा होगा, तब उसका हम अध्ययन करेंगे, उसे कहेंगे स्थैतिकी। समझ में आया? गतिकी तो सिंपल है पर बच्चों, गतिकी यानी गतिमान, यानी यांत्रिकी की वह शाखा जिसके अंतर्गत गति उत्पन्न करने वाले कारकों को ध्यान में रखते हुए किसी वस्तु की गति का अध्ययन किया जाता है, गतिकी कहलाता है। मतलब गतिमान वस्तुओं का अध्ययन करेंगे। लेकिन स्थैतिकी में स्थिर करने वाले बल के प्रभाव के बाद जो वस्तु में गति होगा उसका अध्ययन करेंगे। यानी कोई वस्तु गतिमान है तो उसका डायरेक्ट यदि अध्ययन कर रहे हैं तो वो गतिकी कहलाएगा। लेकिन कोई वस्तु गतिमान भी है और उसमें हम बाह्य बल लगा रहे हैं कि ये संतुलन की स्थिति में आ जाए, अपने मूल अवस्था में आ जाए, तब उसका हम अध्ययन करेंगे, उसे बोलेंगे स्थैतिकी। यार समझने की कोशिश करो, कोई भी टॉपिक कठिन नहीं है, बस थोड़ा सा समय लगेगा, वक्त लगेगा। यदि बेसिक से पूरा कंप्लीट ही पढ़ना चाहते हो तो चैनल पर नया है तो सब्सक्राइब करके जाइएगा। और प्यारे बच्चों आपको प्लेलिस्ट में सारे टॉपिक आप मिल जाएंगे, अवेलेबल है, आप वहां से देख सकते हो।
तो स्थैतिकी और गतिकी समझ में आया। गतिकी क्या है आपको पता हो गया, भौतिकी की एक शाखा है जिसके अंतर्गत हम धीमी गति से गति करने वाले पिंडों के गति का अध्ययन करते हैं और इसको दो भागों में बांटा गया। स्थैतिकी, संतुलन की स्थिति में किसी वस्तु को या पिंड को हम ला रहे हैं तब उसमें बलों का प्रभाव होगा जिसके अधीन वस्तु की गति होगी, तब उसको हम अध्ययन करेंगे, स्थैतिकी कहलाएगा, स्टैटिक्स कहलाएगा। और आपका गतिकी है, गतिकी में क्या होगा कि गतिमान वस्तुओं का अध्ययन करेंगे, सिंपल है, ठीक। चलिए आगे देखिए निर्देश तंत्र। अब देखो कभी-कभी एक एक लाइन, एक एक वाक्य में, एक एक नंबर के प्रश्नों में ये पूछ दिए जाते हैं, फिर आपसे नहीं बनता। पूछ दिया गया निर्देश तंत्र किसे कहते हैं, एक नंबर में पूछ दिया गया निर्देश तंत्र। जैसे देखो बच्चों, यदि आप कभी भी स्कूल से भ्रमण में जाएं, कभी आप देखे होंगे स्कूल से भ्रमण में जाएं मतलब एक टूर ले जाया जाए, तो आप जब कहीं जाएंगे तो वहां पर आप एक निश्चित सीमा पे रहेंगे और आप किसी न किसी निर्देश का इंतजार करेंगे, किसी न किसी निर्देश के आधार पर रहेंगे। जैसे वहां पर टीचर आपको निर्देश देंगे कि बच्चा इधर बैठ जा तो आपको बैठना पड़ेगा, तो एक निश्चित केंद्र बिंदु मान करके आप वहां पर रहेंगे, क्योंकि आपका केंद्र बिंदु कौन होगा, एक टीचर होगा जो आपको ले जाएगा, वहां पर आपका संपूर्ण केंद्र बिंदु होता है। तो किसी चीज का अध्ययन करने के लिए आपने पहले एक केंद्र बिंदु बनाया कि भैया चलो हमारे टीचर एक केंद्र बिंदु है, उन्हीं के आधार पर हम अध्ययन करेंगे। या कि प्यारे बच्चों ले जाकर कहीं पे बस आप खड़े कर दिए तो वो आपका जहां पे बस खड़ा हुआ तो वो जंगल का केंद्र बिंदु हो गया। अब उस बस के एरिया से आप 500 मीटर, 100 मीटर, 200 मीटर, 1000 मीटर, वो केंद्र बिंदु हो गया, एक निश्चित बिंदु हो गया कि यहाँ पे सभी लोग पहले एकत्रित होंगे, इसके बाद टोली बटेगी, फिर इधर उधर जाएंगे। समझने की बात करेंगे आप, तभी आप निर्देश तंत्र समझोगे। कोई भी टॉपिक हो उसे अपने दैनिक जीवन में रिलेट करो, अपने दैनिक जीवन में उसको ढालो कि हाँ भैया हमारे दैनिक जीवन में कैसे रिलेट हो सकता है, तब वो आपको याद में आएगा, समझ में आएगा। तो हमने कहा ना कि आप कहीं टूर पे जा रहे हो, जाकर के वहां सब लोग एकत्रित हो गए, केंद्र बिंदु बना लिया कि जहां भी जाएंगे वापस लौटकर यहीं पे मिलेंगे, मतलब एक निश्चित केंद्र बिंदु बन गया। आप कहीं भी आप जाओ लेकिन लौटोगे वहां पर ही आप लौटोगे जहां से आप गए थे। तो कहने का मतलब ये हुआ कि वो एक निश्चित केंद्र बिंदु बन गया और उसी से हम डिस्टेंस मापेंगे, कौन कितना दूरी पर जा रहा, कितने लोग जा रहे हैं। तो उसी प्रकार से प्यारे बच्चों निर्देश का कार्य यहाँ पर एक भौतिकी में किया जाता है कि जैसे किसी पिंड का हम अध्ययन करेंगे तो एक तंत्र को हम एक केंद्र बिंदु मानेंगे और उसमें अक्ष बनाएंगे एक्स, वाई और जेड, और उसी के आधार पर हम किसी वस्तु के गति का अध्ययन करेंगे तो वह जो एक तंत्र है निर्देश तंत्र कहलाएगा। कहने का मतलब एक प्रकार का तंत्र जिसके सापेक्ष किसी वस्तु के स्थिति अथवा गति का क्या कर सकते हैं, अध्ययन कर सकते हैं, उसे हम निर्देश तंत्र कहेंगे।
जैसे आंगन में कोई व्यक्ति दौड़ रहा है और एक निश्चित बिंदु बना दिया कि भैया कि इस बिंदु के आपको चारों ओर दौड़ना है, तो वो उस बिंदु का अनुपालन करेगा, उस बिंदु के पहले से नहीं भागेगा। कबड्डी खेल देखे होंगे, एक निश्चित बाज, दोनों साइड एक निश्चित बिंदु होता है कि इसके अंदर से खिलाड़ी नहीं जाएगा, जाएगा तो फिर फेल होगा, तो जो छूने वाला व्यक्ति है उसको क्रॉस करके ही जाएगा, यानी घूम कर ही जाएगा। वही यहाँ पे निर्देश तंत्र एक निश्चित केंद्र बिंदु बना दिया जाता है कि इसी के आधार पर हम अध्ययन करेंगे, उसे कहते हैं निर्देश तंत्र। मतलब एक निश्चित तंत्र, तंत्र दृढ़ होता है जिसके सापेक्ष किसी वस्तु की स्थिति एवं गति का अध्ययन किया जाता है, उसे हम निर्देश तंत्र कहते हैं। जैसे प्यारे बच्चों, यहाँ पर एक्स वाई जेड आप देख सकते हो, यहाँ पर एक आपका क्या है, मूल बिंदु है, इससे लंबवत तीन अक्ष बना दिया गया एक्स वाई जेड। अब इसके चारों ओर कहीं पे भी बिंदु होगा, उस बिंदु की स्थिति हम बता सकते हैं कि एक्स अक्ष से कितना है, वाई अक्ष से कितना है, जेड अक्ष से कितना है। फिर इसका अध्ययन करना हमें आसान हो जाएगा। अब इस जो निर्देश तंत्र को बांटा गया, दो भागों में बांटा गया है। दो भागों में, जैसे एक जड़त्वीय निर्देश तंत्र और एक अजड़त्वीय निर्देश तंत्र। थोड़ा समझिएगा, जड़त्वीय निर्देश तंत्र किसे कहेंगे? उस निर्देश तंत्र को जड़त्वीय निर्देश तंत्र कहते हैं जो स्थिर अवस्था में होता है या एक समान गति अवस्था में होगा, मतलब समान रूप से गति करता रहेगा या कि स्थिर ही होगा। जैसे आकाश में स्थित तारे जड़त्वीय निर्देश तंत्र हैं। आपको पता है जितना भी तारा होगा एक निश्चित स्थिति में वो गति करते रहेंगे, वो अनियमित गति नहीं होता, एक निश्चित गति होता है, तो एक जड़त्वीय निर्देश तंत्र कहलाएगा। जो प्रायोगिक कार्य होते हैं उसके लिए पृथ्वी को क्या माना जाता है, स्थिर माना जाता है, तो एक प्रकार से वो जड़त्वीय निर्देश तंत्र कहलाएगा। अब देखिए, जड़त्वीय निर्देश तंत्र का मतलब ये हुआ या तो एक समान गति या तो स्थिर अवस्था। इस स्थिति में जो हम तंत्र की कल्पना करेंगे, जैसे हमारा पृथ्वी क्या है, स्थिर है, और पृथ्वी को स्थिर मान करके उसके चारों ओर गति करने वाले ग्रह को, ग्रह का अध्ययन करें तो एक प्रकार का जड़त्वीय निर्देश तंत्र हो, क्योंकि स्थिर है, ग्रह के सापेक्ष स्थिर है। हालांकि पृथ्वी भी गतिमान है, आपको पता है। या कि पृथ्वी पर हम किसी वस्तु का अध्ययन कर रहे होते हैं तो पृथ्वी क्या है, स्थिर है, उसके सापेक्ष हम अध्ययन करेंगे तो वो जड़त्वीय निर्देश तंत्र कहलाएगा। क्या कहलाएगा? जड़त्वीय निर्देश तंत्र कहलाएगा। ठीक है, समझ में आया? या कि मान लीजिए तारे एक समान गतिमान है, एक समान गति करते हैं, तो तारा भी ये क्या है, एक जड़त्वीय निर्देश तंत्र है, एक समान गति कर रहा होता है। लेकिन अजड़त्वीय में ऐसा नहीं होगा कि अनियमित होगा। जैसे प्यारे बच्चों, वृत्तीय सड़क पर कोई वस्तु गति कार्य कर रहा है, मतलब गति कर रहा है, तब वो कहीं पे थोड़ा तेज चलेगा, कहीं पे धीरे चलेगा। जैसे मान लीजिए कहीं पे मोड़ है, वहां पर यदि कोई बस है आपका या कोई भी गाड़ी है, मुड़ती है जब, तो उसके गति में परिवर्तन हो जाता है।
आप ही जब कभी साइकिल या टू व्हीलर कुछ भी चलाएंगे, जब कभी टर्न आता है तो आपकी गति में परिवर्तन हो जाता है, तो फिर ये क्या हो जाता है, अजड़त्वीय निर्देश तंत्र हो जाता है। मतलब अजड़त्वीय निर्देश तंत्र उस निर्देश तंत्र को कहते हैं जो किसी जड़त्वीय निर्देश तंत्र के सापेक्ष त्वरित गति करता है। त्वरित मतलब वेग में परिवर्तन होता है। तो जड़त्वीय निर्देश तंत्र में वेग में परिवर्तन नहीं होता, फिक्स होता है, लेकिन अजड़त्वीय निर्देश तंत्र में वेग में परिवर्तन हो जाता है। घूर्णी गति कर रहा होता है, उसके वेग में परिवर्तन होगा, इस कारण से ये अजड़त्वीय निर्देश तंत्र कहलाता है। वृत्तीय सड़क पर, वृत्तीय सड़क पर मुड़ती हुई बस, बस मुड़ रही होती है, उसके वेग में परिवर्तन हो जाता है, वेग में परिवर्तन हो जाता है फिर बच्चों, इस कारण से वो त्वरित गति कहलाता है। त्वरित गति का मतलब क्या होता है, जैसे आप गति कर रहे होते हैं और आपका कभी वेग तेज हो जाता है, मतलब आप कहीं तेजी गति से चलने लगते हैं और कहीं धीरे गति से चलने लगते हैं और फिर तेज गति से चलने लगते हैं, तो आपके वेग में क्या होता है, परिवर्तन होता है। अब जब वेग में परिवर्तन होता है तो वेग में परिवर्तन की दर को क्या बोलते हैं, त्वरण कहते हैं। समझ रहे हैं ना? तो इस गति को हम त्वरित गति भी कह सकते हैं। समझ में आया? कोई दिक्कत तो नहीं? चलिए, छोटे छोटे टॉपिक हैं, जो भी टॉपिक हैं उनको समझना जरूरी है, क्योंकि physics आप बेसिक से पढ़ रहे हो ना, आपका कोई भी बिंदु छूटने नहीं पाएगा, ये मेरा आपसे वादा है। चलिए, आप चैनल पर नया हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। देखिए बच्चे लोग, विरामावस्था किसे कहेंगे? विरामावस्था मतलब स्थिर है। जब कोई वस्तु किसी नियत बिंदु, वस्तु या फ्रेम के सापेक्ष समय के साथ अपनी स्थिति में परिवर्तन नहीं करता तो उसे विरामावस्था में कहा जाता है। देखिएगा, जरा समझिएगा, दूसरे के सापेक्ष स्थिर है, वो स्वयं में गति है, इससे मतलब नहीं है, लेकिन दूसरे के सापेक्ष वो क्या है, स्थिर है। जैसे हम पृथ्वी के साथ साथ घूम रहे होते हैं, लेकिन हमारे चारों एक व्यक्ति लड़का दौड़ रहा और हम स्थिर हैं, तो हम उस लड़के के सापेक्ष हम स्थिर हैं। सिंपल है। हम कहीं पे खड़े हैं तो पृथ्वी के साथ साथ हम घूम रहे हैं, हम स्थिर नहीं है, पृथ्वी विरामावस्था में नहीं है, लेकिन हम खड़े हैं और हमारे ओर कोई चारों ओर दौड़ रहा है तो फिर हम उस व्यक्ति के सापेक्ष स्थिर हैं। जैसे यहां पर आप हो और आपके चारों ओर कोई व्यक्ति घूम रहा है, तो फिर इस व्यक्ति के सापेक्ष जो यहां पर एक व्यक्ति घूम रहा है, इस व्यक्ति के सापेक्ष में हम स्थिर हैं, तो हम इसे कहेंगे विरामावस्था। जब कोई वस्तु किसी नियत बिंदु, वस्तु या फ्रेम के सापेक्ष समय के साथ अपनी स्थिति में परिवर्तन नहीं करता, उसे क्या बोलते हैं, विरामावस्था कहते हैं। इसके बाद इसकी दूसरी परिभाषा आती है गत्यवस्था। गत्यवस्था मतलब परिवर्तन करता है। जब कोई वस्तु नियत बिंदु, वस्तु या फ्रेम के सापेक्ष समय के साथ अपनी स्थिति में परिवर्तन करता है, उसे क्या बोलते हैं फिर बच्चों, उसे बोलते हैं हम गत्यवस्था।
जैसे व्यक्ति ही किसी बिंदु के सापेक्ष, किसी फ्रेम के सापेक्ष यदि गति कर रहा होता है, उसके वेग में परिवर्तन हो रहा होता है, तो फिर वो गति कर रहा है, और यदि स्थिर खड़ा है तो स्थिर अवस्था कहलाएगा। जैसे एग्जाम्पल के तौर पर यहां पर मैं समझा दूं, जैसे गतिमान रेलगाड़ी में बैठा व्यक्ति अपने सभी सहयात्री के सापेक्ष विरामावस्था में होता है। कैसे? सभी के सभी बैठे हैं, उनके सापेक्ष विरामावस्था में है, लेकिन रेलगाड़ी के बाहर प्लेटफॉर्म में खड़े व्यक्ति के सापेक्ष वो क्या है? गत्यवस्था में है, वो गति कर रहा होता है, दूसरे के सापेक्ष में गति, एक के सापेक्ष में स्थिर है। भाई स्थिर है ना एक के सापेक्ष में, और दूसरे के सापेक्ष में क्या है? गति। क्योंकि जो प्लेटफॉर्म पे होगा व्यक्ति वो क्या सोचेगा? वो सोचेगा वो गति कर रहा है, वो जा रहा है। ऐसे तुम बोल रहे हैं पृथ्वी के साथ साथ हम भी गतिमान हैं, लेकिन जब हम कहीं पे खड़े हैं और कोई व्यक्ति दौड़ रहा है तो उसके सापेक्ष हम स्थिर हैं। यही तो होता है। यदि आप चंद्रमा से देखोगे तो हमको स्थिर अवस्था में आप नहीं देख पाओगे, किंतु यदि आप हमारे साथ ही खड़े हो तब आप हमको स्थिर अवस्था में देखोगे। तो यही चीज होता है गत्यावस्था और विरामावस्था। क्लियर हो गया? विरामावस्था मतलब हमको कोई देखे तो विरामावस्था लगे कि हाँ बैठा है तो बैठा है, लेकिन जब कोई व्यक्ति देखे, जैसे हम मतलब किसी भी बस में भी जा रहे होते हैं तो बस में बैठे हैं, हमारे साथ कोई और व्यक्ति बैठा है तो वही सोचेगा वो भी स्थिर है, हम भी स्थिर हैं। लेकिन जो रोड पे खड़ा होगा उसको तो यही लगेगा ना वो बस में जा रहा है, तो वो फिर गत्यवस्था में हो जाता है फिर बच्चों, इसलिए उसे हम कहेंगे गत्यावस्था। ओके, चलिए आगे देखते हैं बिंदु वस्तु किसे कहते हैं। आप कहोगे सर छोटे छोटे टॉपिक भी नहीं छोड़ रहे हो, नहीं छोड़ा जाएगा, प्रत्येक टॉपिक को क्लियर कराया जाएगा। बिंदु वस्तु किसे कहते हैं? जब किसी वस्तु का आकार या बीमा उसके द्वारा तय की गई दूरी की तुलना में बहुत कम होती है तो उसे, उस वस्तु को हम बिंदु वस्तु मान लेते हैं। एग्जाम्पल में सबसे अच्छा क्रिकेट आप खेले हैं, खेले नहीं तो देखे हैं, आईपीएल चल रहा होता है, आईपीएल में आप देखे होंगे, कोई भी क्रिकेट देखे होंगे, गेंद प्यारे बच्चों इतना छोटा होता है लेकिन फिर भी वो 100 मीटर, 105 मीटर, 110 मीटर, 120 मीटर, 130 मीटर उसको बल्ले के द्वारा फेंक दिया जाता है, मतलब धक्का दे दिया जाता है बैटिंग करते हैं तो देखे होंगे ना। तो दूरी बहुत ज्यादा तय कर लेता, उस डिस्टेंस को ज्यादा मेंटेन कर लेता, लेकिन आकार उसका बहुत छोटा होता है, आकार बहुत छोटा, बहुत कम होता है। इस कारण से हम उसे क्या मान सकते हैं, बिंदु वस्तु मान लेते हैं। मतलब कोई भी वस्तु होगा जो आकार में या बीमा में बहुत छोटा होगा, खासकर अपने तय की गई दूरी की अपेक्षा, दूरी वो लॉन्ग डिस्टेंस तय करता है, लेकिन, लेकिन दूरी जितना तय करता है उसके सापेक्ष में वो बहुत छोटा है, इस कारण से वह बिंदु वस्तु माना गया है। एग्जाम्पल मैं पूरा लिख दिया हूं, बिल्कुल आपको चिंता नहीं करना है। क्रिकेट के खेल में गेंद का आकार उसके द्वारा तय की गई दूरी की तुलना में बहुत ही कम होता है।
इसलिए गेंद को बिंदु वस्तु मान लिया जाता है। गेंद एक बिंदु वस्तु का कार्य करता है। पृथ्वी सूर्य के चारों ओर दीर्घ वृत्ताकार कक्ष में परिक्रमा करती है। पृथ्वी का आकार उसके द्वारा चारों ओर की गई दूरी, जो तय की गई दूरी है, उसकी तुलना में नगण्य होता है। अतः इस परिक्रमा में पृथ्वी को बिंदु वस्तु मान सकते हैं। पृथ्वी चूंकि बहुत बड़ा है, लेकिन जो इतना एक साल में वो सूर्य की परिक्रमा करता है उसकी दूरी के सापेक्ष वो छोटा है, इसलिए पृथ्वी भी एक बिंदु वस्तु का कार्य करेगा। एक बिंदु वस्तु से हम मान सकते हैं। बिंदु वस्तु समझ में आ गया, मतलब कोई भी वस्तु बिंदु वस्तु हो सकता है यदि वो अपनी आकार की अपेक्षा लॉन्ग डिस्टेंस तय कर ले, यानी लंबी दूरी तय कर ले, तो वो बिंदु वस्तु उसे हम मान सकते हैं। ठीक है, समझ में आया? ठीक, चलिए आगे हमारा है अब तीन टॉपिक और छोटे-छोटे हैं, एक विमी गति, द्विविमी गति और त्रिविमी गति। थोड़ा सा बेसिक है इसलिए आपको कंफर्म कराता हूं, भले लंबा वीडियो हो जाए लेकिन इतना टॉपिक तो कंप्लीट करना ही करना है आपको। एक विमी गति, एक विमी मतलब केवल एक सीधा रास्ता, एक सीधा रास्ता एक विमी होता है। एक विमी यानी एक सीधा रास्ता। यदि दो रास्ता हो गया प्यारे बच्चों तो द्विविमी हो जाएगा, यदि तीन रास्ता हो जाए तो त्रिविमी हो जाएगा। तो एक विमी सीधा रास्ता मतलब एक सरल रेखा हो सकता है, द्विविमी हमेशा समतल में होता है, जो त्रिविमी होता है हमेशा आकाश में होता है। जैसे वायु उड़ रहा होता है वो कहीं भी मुड़ सकता है, लेकिन एक सरल रेखा में व्यक्ति एक ही दिशा में जा सकता है। लेकिन जब, जब कीड़े गति करते हैं तो या तो एक्स अक्ष में गति करेंगे या तो वाई अक्ष में, केवल दो अक्ष होगा। तो एक विमी गति किसे कहेंगे कि जब कोई वस्तु एक सरल रेखा में गति करती है तो उसकी इस गति को हम एक विमी गति कहते हैं। जब कोई वस्तु किस रेखा में, एक सरल रेखा में गति करती है तो उसकी इस गति को हम क्या बोलते हैं, एक विमी गति कहते हैं। सबसे अच्छा एग्जाम्पल है रेलवे ट्रैक पर दौड़ती हुई रेलगाड़ी की गति, सीधी सड़क, सीधी सड़क पर चलती हुई कार की गति। तो ये क्या है, एक विमी, केवल एक ही दिशा में चलते हैं उसे हम बोलते हैं एक विमी। एक विमी गति समझ में आया, एक सरल रेखा में गति करे। थोड़ा सा आपको लिखना है कि जैसे मान लीजिए प्यारे बच्चों, एक विमी में हम जैसे तीन अक्ष होता है एक्स वाई जेड, तो एक विमी में हम किसी एक अक्ष को लेकर चलेंगे तो उसी के अक्ष का मान परिवर्तित होगा, बाकी अन्य दो अपरिवर्तित रहेंगे। जैसे प्यारे बच्चों एक विमी गति एक सरल रेखा में चलता है, एक्स अक्ष के समांतर ले लें तो एक्स का निर्देशांक परिवर्तित होगा, वाई और जेड का परिवर्तित नहीं होगा। वाई और जेड का परिवर्तित, जैसे हमारे पास ये तीन अक्ष हो गए, एक्स वाई और जेड। जब सरल रेखा में कोई वस्तु गति कर रहा है तो जिस अक्ष के समांतर ले रहे हैं उसी का मान केवल परिवर्तित होगा, बाकी वाई और जेड परिवर्तित नहीं होंगे।
जिस अक्ष पे वो चलेगा उसी का मान परिवर्तित करेंगे, बाकी बाकी का बाकी क्या होगा, जीरो, क्योंकि एक सरल रेखा में गति कर रहा होता है। और जब द्विविमी की बात करेंगे, द्विविमी जैसे द्विविमी में हो सकता है या तो एक्स वाई में चल रहा हो, या तो एक्स जेड में चल रहा हो, या तो वाई जेड में चल रहा हो। तो जब भी द्विविमी होगा, द्विविमी मतलब दो बीमा, यानी एक समतल पर गति कर रहा होगा, तो जैसे जब एक्स वाई में चलेगा तो एक्स और वाई का मान परिवर्तित होगा और जो तीसरा होगा उसका मान क्या रहेगा, अपरिवर्तित रहेगा। जैसे यहां पर देखो द्विविमी की परिभाषा पहले देखो, जब कोई वस्तु किसी समतल पर गति करती है तो उसकी इस गति को द्विविमी गति कहते हैं। मतलब टेढ़ा मेढ़ा ऐसे ऐसे गति करे तो वो द्विविमी गति कहलाएगा। जैसे ये आपका गति क्या है, ये द्विविमी गति, टेढ़ा मेढ़ा, समतल पर होना चाहिए, समतल है, ये एक जमीन दिख रहा है आपको, समतल दिख रहा है, ठीक है, क्योंकि ये समतल है, इस कहीं भी मुड़ जाएंगे हम, कहीं भी मुड़ जाएंगे, कीड़े ऐसे गति करते रहते हैं, ये द्विविमी हो गया। लेकिन एक सीधी रेखा में गति करे जब, या इधर जाए या इधर जाए, कोई दिक्कत नहीं, तो ये आपका एक विमी होगा, एक ही अक्ष पर। लेकिन यहां पर दो बीमा है, एक बार कहीं भी मुड़ सकते, एक बार इधर, फिर इधर, फिर इधर, फिर इधर, ऐसा, ठीक है। जैसे पानी पर नाव गति करता है तो वो द्विविमी होता है, कहीं भी मुड़ सकता है, कहीं भी मुड़ सकता है, ठीक है। जमीन पर कीड़े मकोड़े चलते हैं, व्यक्ति चल रहा होता है, बच्चे खेलते हैं, तो सब द्विविमी के अंतर्गत आते हैं। द्विविमी मैंने बता दिया भैया, जिस भी अक्ष में लेंगे, जैसे एक्स वाई में लेंगे तो एक्स वाई का मान परिवर्तित होगा, जेड का मान परिवर्तित नहीं होगा। द्विविमी में एक्स वाई यदि हम ले रहे हैं तो एक्स वाई परिवर्तित होगा, जेड परिवर्तित नहीं होगा। इसी प्रकार यदि हम वाई जेड ले लें तो वाई जेड परिवर्तित होगा, एक्स परिवर्तित नहीं होगा। यह चीज आप नोट डाउन कर लेना। इसके बाद बात कर लेते हैं त्रिविमी में। त्रिविमी सिंपल है, जब कोई वस्तु आकाश में गति करती है तो उसकी इस गति को हम त्रिविमी गति कहते हैं। आकाश में गति कर रहा होता है, आकाश में कहीं भी ऊपर नीचे दाएं बाएं कहीं भी जा सके। जैसे द्विविमी में केवल दाएं बाएं मुड़ जाओ, ऊपर उड़ना नहीं है, लेकिन जब दाएं बाएं के साथ ऊपर मुड़ जाओ तो फिर आपका हो जाएगा त्रिविमी गति। एक विमी में एक सीधा सिंपल आगे जिधर मुड़े उधर चलते जाओ, दाएं बाएं नहीं मुड़ना है। यदि आप दाएं बाएं मुड़ गए, कहीं भी मुड़ गए, दाएं या बाएं चल रहे हैं आप सीधे, दाएं बाएं कहीं मुड़ गए तो फिर आपका वो द्विविमी हो जाता है। लेकिन दाएं बाएं मुड़ने के साथ साथ यदि ऊपर नीचे भी आप कूदने लग गए हनुमान जी जैसे, तो फिर प्यारे बच्चों आपको त्रिविमी हो जाता है। अब समझ में आया कि एक सीधे डायरेक्शन में आप जा रहे होते हैं, तो यदि आप कहीं नहीं मुड़ रहे हैं तो एक सरल रेखा में जा रहे होते हैं, आपको मुड़ना नहीं है तो वो एक विमी गति कहलाएगा। आप एक सीधी रेखा में जा रहे हैं लेकिन कहीं दाएं या बाएं कहीं मुड़ गए तो वो दो अक्ष हो गया, तो द्विविमी हो गया। लेकिन दाएं बाएं के साथ साथ कहीं ऊपर उड़ जाए, रस्सी से बांध के कोई खींच लिया तो फिर त्रिविमी हो गया। कहीं भी जा सकते हैं, ऊपर भी जा सकते हैं, नीचे भी जा सकते हैं, दाएं भी बाएं भी। तो जो वायुयान होता है ऊपर भी जा सकता है, नीचे भी जा सकता है, लड़ाकू विमान ऊपर भी जा सकता है, नीचे भी जा सकता है, सीधे भी जा सकता है, पीछे भी जा सकता है, दाएं बाएं कहीं मुड़ सकता है, वो त्रिविमी हो जाता है। त्रिविमी में प्यारे बच्चों आप एक्स अक्ष भी परिवर्तित कर सकते हो, वाई भी, जेड भी, तीनों अक्ष कहीं भी खुली स्वतंत्रता है।
खुली स्वतंत्रता है, आप एक्स भी ले लो चाहे वाई चाहे जेड, किसी को भी आप परिवर्तित कर सकते हो। तो जब कोई वस्तु आकाश में गति करती है तो उसकी इस गति को क्या बोलते हैं? त्रिविमी गति। आकाश में कहीं भी चलो, अरे भैया समतल में कर रहे हो तो क्या नीचे जमीन के नीचे घुस जाओगे? नहीं घुस सकते ना, नीचे नहीं जा सकते। आप पैदल चल रहे हो, टेढ़ा मेढ़ा कैसे भी चल रहे हो, द्विविमी में चल रहे हो, त्रिविमी क्यों नहीं हो सकता? क्योंकि ऊपर तुड़ जाओगे जमीन में नीचे कोई खोद के काट देगा नहीं ना, नहीं चल सकते, नहीं घुस सकते। लेकिन थोड़ी ही पृथ्वी तल से ऊपर जाओ तो ऊपर भी आ सक, जा सकते हो, नीचे भी जा सकते हो, दाएं भी मुड़ सकते हो, बाएं भी मुड़ सकते हो, सीधे भी जा सकते हो, तो वो आपका त्रिविमी गति कहलाता है। एग्जाम्पल वायुयान है, उड़ती हुई पतंग है, चिड़िया की गति आदि है, ये सब के सब क्या है? त्रिविमी है। तो एक विमी यदि एक सीधी रेखा, द्विविमी यानी समतल पर गति, त्रिविमी मतलब आकाश में गति। समझ में आ गया? इतना समझे आप? एक विमी में केवल एक ही सीधी रेखा पर चलना है, इधर उधर नहीं मुड़ना है। द्विविमी में आप दाएं बाएं कहीं मुड़ सकते हो। त्रिविमी में पे क्या होगा? त्रिविमी में दाएं बाएं के साथ साथ सीधी रेखा में भी चल भी सकते हो, लेकिन ऊपर नीचे कहीं भी कूद जाओ तो फिर आपको वो त्रिविमी कहलाता है। वायुयान भैया ऊपर भी जाता है, नीचे भी जाता है, दाएं बाएं भी मुड़ता है और सीधे भी चलता है, कहीं भी चल सकता है, मतलब त्रिविमी है, एक्स वाई जेड। इस प्रकार से आज कई सारे छोटे छोटे टॉपिक को क्लियर कर दिए। इसके बाद हम अगली वीडियो के साथ मिलेंगे। प्यारे प्यारे बच्चों, वीडियो पसंद आए तो लाइक करना ना भूलें, शेयर कर दें। और मेहनत वाकई में लगता है, आप लोगों को पता होगा, जैसे एक वीडियो बनाना है तो चार से पांच पेज लिखो, कंटेंट बनाओ, इसके बाद आपको प्रोवाइड करो, इसको एडिटिंग करो, इसके बाद आपको दिया जाता है। फिर आपका रिस्पॉन्स यदि अच्छा नहीं आता तो फिर मेहनत करने में मन भी नहीं लगता। तो प्लीज आप लोग सपोर्ट करें, शेयर करें। मिलते हैं इसी प्रकार अगले वीडियो के साथ। बच्चे लोग, जय हिंद, वंदे मातरम।